हेलो दोस्तों, सो कैसे हैं आप सब लोग? भाई बड़े सारे बच्चे एक सवाल पूछते हैं कि सर हमारे पड़ोस में ना लोग आके पूछते हैं यार ये cs क्या होता है, Company Secretary, कंप्यूटर साइंस, ऐसी बड़ी सारी बातें होती हैं सर। सर हमारे को क्या जवाब देना है उन लोगों को, हम cs करने तो आ गए हैं, पर एक बात तो बताओ, वो अंकल है ना, वो अंकल पड़ोस वाले जब पूछते हैं कि बेटा cs कर रहे हो, कहां से कर रहे हो, क्या करते हैं, अच्छा सेक्रेटरी बनोगे क्या, सेक्रेटरी बनोगे, हमारे ऑफिस में भी एक सेक्रेटरी की पोजीशन है, उसके लिए इतनी पढ़ाई करनी पड़ती है। तो अंकल नमस्ते, चलो काम की बात पे आते हैं। अब आप ये पूछेंगे कि आप कितने पैसे कमाते हैं, तो मैंने कहा चलो अंकल आज अंकल को बता देते हैं, आंटी को बता देते हैं और उन सब लोगों को बता देते हैं। भाई जब पूछते हैं कि cs करता क्या है, तो पहले मैं नहीं बता रहा हूं, पहले मैं नहीं बता रहा हूं भाई, मैं तो बताता ही रहता हूं क्लास में भी। पहले अपन मोदी साहब से पूछते हैं, क्योंकि मोदी साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ये आए थे जब हमारी गोल्डन जुबली थी, देख रहे हो, देख रहे हो गोल्डन जुबली पे इन्होंने आके सिंपल सा फंडा समझाया कि भाई देश में जितनी भी कंपनीज हैं उनका कॉर्पोरेट कल्चर वही होगा कि जो वहां का Company Secretary डिसाइड करेगा। कह रहा ओके ओके, कह रहा अब पूरी कंपनी के ऊपर लगने वाला जो कानून है वो कौन देखता है? Company secretary. आपकी कंपनी पूरे तरीके से लॉ को मान रही है नहीं मान रही, ये कौन देखता है? Company secretary. कह रहा सर इसी के साथ साथ मोदी साहब ने यह भी बताया कि ट्रांसपेरेंसी और ऑनेस्टी, सॉरी सॉरी सॉरी, देखो ट्रांसपेरेंसी एंड ऑनेस्टी हमारी कंट्री में हो, और आईसीएसआई का मोटो क्या है? कह रहा सर जो हमारे यहां पर पूरे तरीके से ईमानदारी से काम चलेगा वो सिर्फ और सिर्फ Company Secretary के हाथ में रहेगा, और जैसा कंपनी का कल्चर होगा वैसा ही देश का कल्चर होगा। अरे भाई साहब इतनी बड़ी स्टेटमेंट और तुम छोटी सी बात करते हो यार। चलो खैर कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। अगली बात तो ये कि सर अब हम काम धंधा क्या करते हैं यार। मोदी साहब ने तो बहुत अच्छी बात बताई कि ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करना, ऑनेस्टी को मेंटेन करना एक पूरी कंपनी के अंदर Company Secretary का काम है। हमारा मोटो भी है सत्यम वदम धर्मम चरम। चलो सर आगे चलते हैं। अब यहां पर Company Secretary करता क्या है भाई? Company Secretary केएमपी होता है, कंप्लायंस ऑफिसर होता है। केएमपी बोले तो, कंप्लायंस ऑफिसर बोलो तो वो इंसान जो ध्यान रखेगा पूरी कंपनी में कितने लॉ अप्लाई होते हैं। अच्छा, जैसे कि कैपिटल मार्केट, जैसे कि सिक्योरिटी लॉ, जैसे कि company law, जैसे कि setting up of business entities में भी तो पढ़ते हो। कह रहा वैसे ही जैसे कि टैक्सेशन। कह रहा ये सारी चीजें आप ढंग से काम कर रहे हो नहीं कर रहे, ये सारी चीजें कौन देखने वाला है? एक Company Secretary. ओके, कह रहा सर इसके साथ साथ सेक्रेटेरियल ऑडिटर, बहुत सारी जगहों पर risk management, chief governance officer, corporate planning के अंदर। अब चलो आपको लगता होगा सर बड़े बड़े वर्ड्स हैं भाई, किसी ने वोडाफोन आइडिया, चलो बहुत कॉमन मर्जर है, बड़े सारे बच्चे तो ये सिम भी चलाते हैं कि वोडाफोन और आइडिया साथ में मर्जर हो गया, हाँ दोनों की साथ में हमने मर्जर करा दिया। कह रहा अब ये मर्जर के अंदर कितने सारे लॉज अप्लाई हुए होंगे, हाँ सर, इनकम टैक्स से लेके जीएसटी तक, स्टैम्प ड्यूटी से लेके कंपटीशन एक्ट तक सब अप्लाई हुआ होगा। कौन देखेगा? ये मेरा प्यारा Company Secretary जो सामने बैठा है ये देखेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, इंटरनल ऑडिटर बहुत बार प्लानिंग करने की सर्विसेज, ये सारी चीजें भी इससे पहले कि बाहर के सीए वाले स्टैट्यूटरी भैया आके अपने को पकड़ लें, इंटरनली हम सारी चीजों को चेक कर लेते हैं। यस, इससे पहले कि पेपर हम बाहर सबमिट कर दें और एग्जामिनर चेक करें, हम अपने एंड पे ही सारी गलतियों को चेक कर लेते हैं कि भाई पेपर में कोई मिस्टेक तो नहीं करी। यही काम होता है इंटरनल ऑडिटर का, और कौन करता है? Company secretary. चलो और आगे चलते हैं। कह रहा सर जीएसटी प्रोफेशनल, साथ ही साथ रजिस्टर्ड वैल्यूअर। अब रजिस्टर्ड वैल्यूअर क्या होता है? अगर आपकी कोई भी कंपनी है, आप कहते हो सर मैं तो शेयर इशू कर रहा हूं, अच्छा सर शेयर कितने का इशू करूं, कितने रुपए का इशू होगा, कितने रुपए का इशू का इशू नहीं होगा। सर मेरी कंपनी ना शार्क टैंक इंडिया में जाएगी भाई, मेरी कंपनी शार्क टैंक इंडिया में जाएगी और वहां जाकर शेयर इशू करेगी। अच्छा अच्छा अच्छा, तो अब कितने का शेयर इशू होगा? अगर आप किसी को अपना शेयर देकर और सामने वाली कंपनी का शेयर ले रहे हो तो क्या होने वाला है? भाई हम सुनते हैं एक कंपनी ने दूसरी को टेक ओवर कर लिया, ऐसे मामले के अंदर क्या होने वाला है? कह रहा है यस, कह रहा सर इसके साथ साथ इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल। और बड़े सारे लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं जी इसका तो दिवालिया निकल गया, अगर कोई कंपनी डूब गई, अब उसको डूबते से निकालने का सहारा कौन? Company secretary. भैया Company Secretary, क्या बात कर रहे हो, हमारे को तो नहीं पता था इतना सारा, इसीलिए तो मैंने कहा बच्चों को पहले बताते हैं। चलो अगली बात पे आते हैं। कह रहा अब एक और चीज, अब बेटा कंपनी जो है वो तो होती है आर्टिफिशियल पर्सन। आपने कंपनी कैसी है, कभी आपने देखा है किसी कंपनी को? आपने किसी कंपनी को कैसी है कंपनी, मेरी तरह मोटी है, चश्मा लगाती है, कंपनी लड़का है, कंपनी नवनी मैम की तरह लेडीज है, है ना, वुमेन है, सॉरी गर्ल कह सकते हैं भाई, लेडीज बोल दिए तो गलत बात है ना। अब नवनी मैम की तरह है, मतलब मेल है या फीमेल है, कंपनी मेरी तरह दाढ़ी रखती है, कंपनी मेरी तरह मोटी है, चश्मा लगाती है या नहीं लगाती है, कंपनी क्या करती है, सीए करती है, cs करती है या बीकॉम कर रही है। सर कंपनी तो हमने कभी देखी ही नहीं। यस, तो कंपनी को अगर आपने कभी देखा ही नहीं और कंपनी पर केस किया जा सकता है तो कंपनी को रिप्रेजेंट करने जाएगा कौन? ये Company Secretary. ओके ओके, कह रहा सर अब क्या, देखो हमारे पास सबसे पहली बात भाई साहब, मैंने तो एक ही प्रोफेशन के बारे में सुना आज तक जिसको कंपनी को बोला गया कि तेरे पास Company Secretary होना चाहिए। भाई साहब तुम्हारे लिए जितना सांस लेना जरूरी है उतना जरूरी है तुम्हारे लिए Company Secretary. ऐसा आप पढ़ते हैं कंपनीज एक्ट के अंदर ऑलरेडी, है ना, कि भैया यहां पर तो कुछ कंपनीज ऐसी हैं, पता नहीं बोर्ड अच्छे से दिख रहा है या नहीं, पर मैं बता देता हूं, हर एक कंपनी जिसकी पेड अप शेयर कैपिटल 10 करोड़ रुपए से ऊपर जा रही है तो आपको एक होल टाइम Company Secretary की रिक्वायरमेंट होती ही होती है। और कुछ ऐसी कंपनी जो लिस्टेड है, जो पब्लिक कंपनी है, तो उनको एक केएमपी की केएमपी में यानी कि सीधा सीधा राइट हैंड भैया।
सर मैं तो लेफ्ट हैंडेड हूं, तो आपके लिए जो भी प्राइम हैंड है वही है आपका Company Secretary. अच्छा, तो अब दो रास्ते आते हैं, या तो सबसे पहले मैं बन जाऊं एम्प्लॉयमेंट में चला जाऊं, एम्प्लॉयमेंट में नौकरी कर लूं। अब सर बड़े सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो आपके जाके प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं मतलब सर्टिफिकेशन सर्विसेज देते हैं, यानी कि चीजों को सर्टिफाई करते हैं। ओके, अब यहां पर कोई भी एक कंपनी, जैसे आपने देखा होगा पुलिस वाले रोक लेते हैं कि रोको भैया इधर आओ, इधर आओ, साइड बनाओ, साइड बनाओ। अब वहां पर आप देखते हो किसी पुलिस ऑफिसर ने आपको रोक लिया और वो सारी की सारी गाड़ी के सारे पेपर्स चेक करना चाहते हैं। अब ऐसे ही आता है एक ऑडिटर। अब आपकी कंपनी पूरे तरीके से लॉ को फुलफिल कर रही है, मान रही है, नहीं मान रही, आपने कंपनीज एक्ट सही से माना है, नहीं माना, आपने economic laws, commercial laws, industrial laws, property laws, sir दुनिया जहान के लॉज आप सही से मान रहे हो, नहीं मान रहे हो, ये चेक करने कौन आएगा? वो कौन है? वो है Company Secretary. यस यस, कह रहा सर चलो अच्छा। अब इसके साथ ही साथ बहुत सारी कंपनी है, जब ये इंसान चेक करने के लिए जाएगा तो ये सब चीजें सेक्शन नंबर 203 और 204 ये चीजें अपने को बताती हैं about company secretary itself. Statutory auditor की अगर हम लोग, sorry, secretarial auditor, secretarial auditor यहां पर ऑडिट करता है। अच्छा सर, इसके साथ साथ मैंने कहा जब कैपिटल मार्केट की बात आएगी, जब शेयर इशू करने की बात आएगी, तो फिर से याद किया जाएगा किसको? एक Company Secretary को। जब पैसे की बात आएगी, मर्जर अमालगमेशन की बात आएगी, तो किसको याद किया जाएगा फिर से? Company Secretary को। जॉइंट वेंचर हो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो, चाहे आपकी कॉर्पोरेट गवर्नेंस हो, किसको याद किया जाएगा? Company Secretary को। अच्छा, और बहुत बार तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बुला लेंगे कि भैया मुझे ये नहीं बता समझ में आ रहा, वो नहीं समझ में आ रहा, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को एडवाइस करेगा कौन? यानी कि Company Secretary. क्या बात कर रहे हो सर? सर आज सर मजा आ गया। सेक्रे-, आप आगे चल के सेक्रेटेरियल ऑडिटर बन सकते हो, जीएसटी प्रोफेशनल बन सकते हो, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बन सकते हो। आए दिन सुनते हो किसी कंपनी का दिवालिया निकल गया, अब भैया उसका दिवालिया निकल गया, उसको बचाना भी तो है, क्योंकि बहुत सारे लोग वहां पर काम कर रहे हैं। यस, कॉर्पोरेट लॉ एक्सपर्ट आप बन सकते हो, आप आईपीआर में जा सकते हो। अच्छा है, आईपीआर बोले तो ट्रेडमार्क, पेटेंट, कॉपीराइट। अब यहां पर मैं कोई गाना नहीं गा सकता, क्यों नहीं गा सकता? कोई गाना गा दूं, ना मत गाओ सर, मत गाओ, कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा। हाँ हाँ, तो ऐसे ही ऐसे ही जब मैं आईसीएसआई की बात करता हूं, हमारा इंस्टीट्यूट का लोगो, हमारा pw का लोगो, ये सब चीजें क्या है? They are well known trademarks. अच्छा, इनमें भी प्रैक्टिस होती है। Yes, representation services, corporate restructuring, ये वो सारी जगहें हैं जहां पर एक Company Secretary काम करता है। आया ना मजा? हाँ, और ऐसे ही मजेदार वीडियोस जानने के लिए, ऐसे ही अपने करियर के बारे में जानने के लिए, ऐसे ही सारे इंफॉर्मेशन जानने के लिए स्टे ट्यून्ड एट CS wallah। मिलते हैं बहुत ही जल्द किसी और वीडियो में ऐसे ही इंफॉर्मेशनल चीजों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।